Hello dear students, welcome back to your channel Target Gurukul. अगर आपका CUET में केमिस्ट्री डोमेन सब्जेक्ट है तो ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होने वाली है, क्योंकि हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे कि अगर CUET डोमेन है तो कैसे आपकी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए और कैसे आप प्रिपेयर करोगे, ठीक है, कि आप अच्छे से अच्छे कॉलेज, जो भी आपकी ड्रीम यूनिवर्सिटी या बीएससी करना चाहते हो किसी अच्छे यूनिवर्सिटी से, फिर वो आपका डीयू हो गया, आपका BHU हो गया, या फिर कोई भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, कोई भी आपकी यूनिवर्सिटी हो गई, तो वहाँ से अगर आप करना चाहते हो तो आपको CUET एग्जाम देना होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली बात ये है कि जो आपका CUET एग्जाम होता है ना, वो कितने मार्क्स, अगर आपका केमिस्ट्री डोमेन है, ठीक है, केमिस्ट्री आपका डोमेन सब्जेक्ट है, केमिस्ट्री, ठीक है, आपका डोमेन सब्जेक्ट है, तो आपको देखो 50 क्वेश्चंस टोटल, ठीक है, कितने क्वेश्चंस आएंगे आपके टोटल 50 क्वेश्चंस, ठीक है। इनमें से आपको करना कितना होगा, आपको 40 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे, 40 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं, ठीक है, 40 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे। फॉर ईच करेक्ट आंसर, हर करेक्ट आंसर के लिए आपको कितने मार्क्स मिलेंगे, करेक्ट आंसर, हर करेक्ट आंसर के लिए आपको 5 मार्क्स अवार्ड होंगे, ओके। आपको कितने मार्क्स अवार्ड होंगे, फाइव, फाइव मार्क्स। और अगर आप गलत कर देते हो कोई आंसर तो वहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलती है। क्या होती है आपकी, नेगेटिव मार्किंग होती है, और हर गलत आंसर के लिए आपकी 1 मार्क्स डिडक्ट हो रही होगी, ठीक है, 1 मार्क्स डिडक्ट हो रही होगी, ठीक है। तो समझ में आया, आपको 50 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जिसमें से आप 40 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करोगे, लेकिन आप इतने अच्छे से मैं आपकी प्रिपरेशन कराऊंगी ना कि आप, आपको तो टोटल जो 50 के 50 क्वेश्चन है पूरे के पूरे आ रहे होंगे, ठीक है, तो उसकी टेंशन ना लेना। देखो, और 40 अटेम्प्ट करने होते हैं और करेक्ट आंसर के लिए, हर एक करेक्ट आंसर के लिए 50, ठीक है, सॉरी 5 मार्क्स मिलते हैं, और नेगेटिव मार्किंग आपकी होती है जो कि 1 मार्क्स डिडक्ट होता है for each 1 wrong answer, okay. तो यहाँ से आपके टोटल जो मार्क्स हो गए केमिस्ट्री डोमेन में, टोटल मार्क्स जो हो गए वो कितने हो गए, देखो यहाँ पे 4 और 5, 40 क्वेश्चंस और 5 मार्क्स, यानी कि 200 मार्क्स। टोटल आपके कितने मार्क्स हो गए, 200 मार्क्स, ठीक है। इस 200 मार्क्स के लिए आपको, आपको अच्छे से तैयारी करनी है, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं और सिलेबस पे आते हैं। देखो, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि आपको कैसे प्रिपेयर करोगे, तो एक हमारे पास आप Target Gurukul के मोबाइल ऐप से आप हमारे बैच को, बैच से जुड़ सकते हो, ठीक है।
Target Gurukul के मोबाइल ऐप को डाउनलोड करो, मोबाइल ऐप वहाँ पे डाउनलोड करो और वहाँ पे क्या होगा आपका CUET 2025 के लिए, CUET 2025 के लिए स्पेशली आपकी आरंभ बैच को लॉन्च किया है हमने। क्या? आरंभ बैच, ठीक है। तो इस इस बैच में आपको देखो, इस बैच में आपको सारे, अगर आपका डोमेन सब्जेक्ट कोई भी लैंग्वेज भी है तो आप उससे रिलेटेड भी आपके आ, सारे आपके जो भी आ, जो भी आप लेते हो तो वहाँ से उसकी प्रिपरेशन कराई जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे कोर्स वाइज हर एक डोमेन सब्जेक्ट के लिए आपको मिल जाएगा, ठीक है। और इस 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 बैच में मैं आपको पर्टिकुलरली केमिस्ट्री में आपके पूरी जर्नी में जुड़ने वाली हूँ, मैं आपको वहाँ पे केमिस्ट्री में गाइडेंस दूंगी। ऐसे ही बाकी हमारे मेंटोर्स हैं जो आपके बाकी सब्जेक्ट्स में गाइडेंस देने वाले हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे कंप्लीट कंप्लीट प्रिपरेशन करा दी जाएगी इस आरंभ बैच में, ठीक है। आप बीए बीए से करना चाहते हो, यहाँ मैं तो पर्टिकुलरली बीएससी के लिए होंगी, लेकिन अगर आप बीए भी करना चाहते हो तब भी आपकी बीए में कोई सब्जेक्ट, तो वहाँ पे भी आपके सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं, बीकॉम के भी, बीएलएलबी के, बीबीए, एलएलबी, एमबीए, ये सारे आपके बैचेस अवेलेबल हैं, ठीक है। और आप इसको परचेज करने के लिए हमारा वहाँ पे कूपन कोड यूज़ करोगे Gurukul टेन, तो वहाँ पे आपको टेन परसेंट ऑफ भी देखने को मिलेगा, टेन परसेंट का ऑफ मिल जाएगा और वहाँ से आप परचेज कर सकते हो और जुड़ सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया कि आप कहाँ से पढ़ सकते हो, पूरी प्रिपरेशन कर सकते हो, अफोर्डेबल है, उतना कुछ आ, उतना हाई प्राइस नहीं रखा गया, ठीक है। तो और आपको ये भी पता चल गया कि आपके कितने क्वेश्चंस आने वाले हैं, कैसे आपको प्रिपेयर करना है। अब चलिए, अब हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि आपको क्या चीज़ें पढ़नी होंगी, क्या चीज़ें ज़्यादा फोकस करना होगा, क्या चीज़ें छोड़ सकते हो आप, ठीक है। तो ऐसा तो होता नहीं है कि किसी भी यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए, यूनिवर्सिटी एग्जाम नहीं बोलूँगी मैं, एंट्रेंस एग्जाम के लिए क्या हो कि आप हंड्रेड परसेंट पा रहे हो, ठीक है। तो ऐसा इन जनरल पॉसिबल हो भी नहीं पाता है। देखो क्या है, आपका पहला जो यूनिट है बेसिकली आप क्लास ट्वेल्थ में जो भी पढ़ा है आपने, ठीक है, वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप अपनी एनसीईआरटीज को आप अपनी एनसीईआरटीज को अच्छे से पढ़ो, ठीक है, क्योंकि उसी के कॉन्सेप्ट वहीं से क्वेश्चंस क्या होते हैं आपके अराइज होते हैं, ठीक है। तो एनसीईआरटी का जो भी आपके पास बुक है ना, उसको अच्छे से गो थ्रू करो, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है किसी भी आ, किसी भी कोई टाइप ऑफ एग्जाम देने जाओ तो, ठीक है, फिर वो यूपीएससी भी क्यों ना हो, है ना, तो वहाँ भी एनसीईआरटीज आपकी इंपॉर्टेंट। चलो स्टार्ट करते हैं अपने सिलेबस पे, सॉलिड स्टेट, ठीक है। सॉलिड स्टेट से आपको उतना ज़्यादा क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन approx one two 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 three questions आपको देखने को मिलेगा। Classification of solids based on different binding forces, जो भी आप पढ़े हो ना, कोवेलेंट सॉलिड्स, यूनिट सेल्स के बारे में, यूनिट सेल्स में कितने डायमेंशनल हो, डायमेंशन सारे थ्री डी डायमेंशनल लैटिसेस के बारे में, डेंसिटी ऑफ यूनिट सेल के बारे में, पैकिंग एफिशिएंसी के बारे में, वॉइड्स जो भी बन रहा है ऑक्टाहेड्रल वगैरह जो भी वॉइड्स आपके बन रहे थे, और फिर आपकी बैंड थ्योरी आपको उसमें देखने को मिली होगी, सेमीकंडक्टर्स के बारे में आपने पढ़ा होगा, तो ये सब आपके सिलेबस में है, ठीक है।
N type P type semiconductors, ये सब आपके सिलेबस में इंक्लूडेड है, ठीक है। फिर जो आपकी दूसरी यूनिट है ना सोल्यूशन, यहाँ से भी क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। देखो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा जो चैप्टर उसको मैं बताते चलूंगी, ठीक है। तो सोल्यूशंस यानी सोल्यूशंस में आपको टाइप ऑफ सोल्यूशन, जो भी कंसंट्रेशन होती है सोल्यूशंस की, वो सारी चीजें देखनी है। फिर आपका जो भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज होती हैं, कहाँ गया, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज होती हैं, सारी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज को देखेंगे। एलिवेशन हो गया, बॉइलिंग पॉइंट का, डिप्रेशन हो गया, फ्रीजिंग पॉइंट का, ठीक है, abnormal molecular mass, van't Hoff factor, ये सारी प्रॉपर्टीज को आपको सोल्यूशन में देखनी है, ठीक है। फिर जो आपकी नेक्स्ट यूनिट है ना इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, ये यूनिट बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है, ये यूनिट बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। इससे आप देखो बच्चों, तैयारी करो तो ऐसी करो कि कोई भी आप एग्जाम की प्रिपरेशन करो ना, बाकी एग्जाम्स भी क्लियर हो, है ना। आप जैसे बीएससी करोगे, बहुत लोग का ड्रीम होगा, बहुत लोग का ड्रीम में भी हुआ भी हो कि आईआईटीज में जाना, ठीक है। तो अभी ऐसा नहीं है कि आप बीएससी कर रहे हो तो आईआईटी वाला ड्रीम वहीं छूट गया, नहीं। तो आप क्या होता है ना, बीएससी के बाद जब एमएससी करने जाओगे तो वहाँ से आप आईआईटीज में जा सकते हो। कैसे? तो वहाँ पे आपको देखो, बहुत बच्चों को नहीं पता होता है ये चीज़, तो मैं बता दे रही हूँ। वहाँ पे आपको एक आईआईटी जैम का एग्जाम कंडक्ट होता है, ठीक है। तो इसके थ्रू आपको आईआईटीज मिलती हैं और ये इसमें यहाँ से आपको एमएससीज में एडमिशन, किसी भी मतलब जो भी है आपका, तो वहाँ से आप एमएससी में एडमिशन ले सकते हो आईआईटीज में, ठीक है। और बेसिकली इसके लिए आईआईटीज मोस्टली अवेलेबल होती हैं ना, अगर आपका केमिस्ट्री के थ्रू है तो मैथ्स अगर आपका मेजर ट्वेल्थ में रहना चाहिए, ठीक है। तो आप ऐसे पढ़ो कि आप आईआईटी जैम तक भी जाओ और सिलेबस वहाँ पे भी सेम रहता है, ठीक है। मतलब थोड़ा बहुत इधर उधर देखने को मिलेगा और थोड़ा सा क्वेश्चन का लेवल राइज होगा, लेकिन टॉपिक्स तो सिमिलर रहेंगे। तो ये जो आपका इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री चैप्टर है ना, ये वहाँ भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, कोऑर्डिनेशन, ये सब important, most of the important chapters में आते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री स्टार्ट होती है अपने रिडॉक्स रिएक्शन से, रिडक्शन ऑक्सीडेशन से, ठीक है। फिर सारे कंडक्टेंस, जो भी कंडक्टेंस है उस चीज को देखना है, सारे कंडक्टेंस, स्पेसिफिक मोलर कंडक्टिविटी वगैरह, इलेक्ट्रोलिसिस, कोलराउश, नर्न्स्ट इक्वेशन, ये सारी चीजें, EMF of the cell, Gibbs energy और ईएमएफ में रिलेशन, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। एप्लीकेशन ऑफ नर्न्स्ट इक्वेशन, ये सारी चीजें फैक्टर्स इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। चलो फिर, फिर है ना आपका केमिकल काइनेटिक्स। ये केमिकल काइनेटिक्स से भी आपको स्टेट लेवल वाले एग्जाम भी दोगे तो इससे भी आपको अच्छे खासे क्वेश्चंस और बाकी जगहों पे भी केमिकल काइनेटिक्स से अच्छे खासे क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो केमिकल काइनेटिक्स में रेट ऑफ रिएक्शंस के बारे में बात करनी है आपको, और वो कौन से फैक्टर्स होंगे जो उन रेट्स को इफेक्ट करेंगे। रेट ऑफ रिएक्शन है तो फैक्टर्स उनके अफेक्टिंग, ठीक है।
और कौन जो भी फैक्टर्स होंगे या फिर कंसंट्रेशन हो गया, टेम्परेचर हो गया, कैटलिस्ट हो गया, ऑर्डर और मॉलिक्यूलरिटी हो गया। फिर आपका है रेट लॉ, ठीक है, rate law, specific rate constant और integrated rate equation, okay, half life, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ देता है, इस इक्वेशन कोई रिएक्शन दे देगा, उसके टर्म्स दे देगा और वहाँ पे हाफ लाइफ आपको पूछेगा, आपको रिएक्शन देगा, वहाँ पे पूछेगा कि ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन बताओ, ठीक है। तो ये चैप्टर इंपॉर्टेंट हो जाता है, कोलिजन थ्योरी और फिर आपका एक्टिवेशन एनर्जी एंड साथ ही साथ अरहेनियस इक्वेशन, ठीक है, ठीक है। चलो फिर आपका जो नेक्स्ट यूनिट मतलब नेक्स्ट टॉपिक कह ले, सरफेस केमिस्ट्री। क्या है? Surface chemistry. सरफेस केमिस्ट्री में आपको एड्सॉर्प्शन के बारे में, एड्सॉर्प्शन के बारे में बेसिकली देखना है, एड्सॉर्प्शन के बारे में, केमिसॉर्प्शन के बारे में, और जो भी फैक्टर्स होंगे वो जो इफेक्ट कर रहे होंगे गैसेस का एड्सॉर्प्शन किसी सॉलिड पे, उन फैक्टर्स को देखना है, गैसेस का एड्सॉर्प्शन सॉलिड पे, ठीक है। फिर वो होमोजीनियस हो गए, हेट्रोजीनियस हो गए कैटालिसिस, फिर activity and selectivity, enzyme catalysis देखना है और कोलाइडल स्टेट देखना है, ठीक है, ठीक है। True solution, colloid, suspension, lyophilic, lyophobic, multimolecular, इन सब में डिफरेंशिएशन, मैक्रोमोलिकुलर, कोलाइड सारे में डिफरेंशिएशन देखना है, ठीक है, ये चीज हो गई। और फिर आपके इमल्शंस हो गए, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स इस चैप्टर के, इस यूनिट के इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। फिर general principle and process of isolation of element, ये टॉपिक थोड़ा सा अम, देखो ये टॉपिक क्या होता है, ये चैप्टर बेसिकली रट्टू वाला होता है, है ना, तो इसमें समझना कम होता है, रटना ज्यादा होता है। तो इसमें बेसिकली यहाँ से ना क्वेश्चंस थोड़े से आपको कम देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो आ, किसी भी इसमें हम लोग क्या पढ़ते हैं, किसी भी कोई भी आपका मेटल है उसका एक्सट्रैक्शन प्रोसेस क्या होगा, किस ओर से मिल रहा है, ठीक है। तो ये सारी मोस्टली ये पूछ देगा कि इसका ओर क्या होता है, इस ओर का फॉर्मूला क्या होता है, हेमेटाइट बोल देगा, फिर को <coughs> सॉरी कोई भी ओर आपको बोल देगा तो वहां पे आपको उसका फॉर्मूला वगैरह, तो वो चीजें हैं, ठीक है। बेसिकली जिंक और आयरन, एल्यूमिनियम, कॉपर, जिंक और आयरन का आपको एक्सट्रैक्शन और सारी चीजें देखनी है, ठीक है। नेक्स्ट यूनिट पे चलिए, आपका नेक्स्ट यूनिट जो पी ब्लॉक एलिमेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। ये इनऑर्गेनिक का, ये भी one of the important chapters में आता है। पी ब्लॉक एलिमेंट में आपको क्या देखना है, आपके जो पी ब्लॉक एलिमेंट है बेसिकली वो ग्रुप 15, ठीक है, ग्रुप 16, सारे ग्रुप्स को सेपरेट स्टडी करना है, ठीक है, सारे ग्रुप्स की सेपरेट स्टडी करना है, उनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पता होना चाहिए, कौन कौन से एलिमेंट्स होते हैं, क्या यूजेस होते हैं, और जो एलिमेंट्स है पर्टिकुलरली वो क्या प्रॉपर्टीज, किस टाइप की प्रॉपर्टी शो कर रही हैं, ठीक है।
देखो सब सब में पहले आपको जनरल इंट्रोडक्शन हर ब्लॉक का देखना है, फिर उनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखना है और वो किस फॉर्म में अकर करते हैं, उनका ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, और जो वेरियस वेरियस पीरियोडिक प्रॉपर्टीज है जैसे आपका electron affinity, electronegativity, radius, ionic radius, जो भी है कोवेलेंट रेडियाई, सारी प्रॉपर्टीज को, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, सारे प्रॉपर्टीज मतलब उस पीरियड में, उस ग्रुप में, सॉरी उस ग्रुप में आ, क्या आ, वो ट्रेंड फॉलो करती हैं, उस चीज़ को आपको आ, देखना है, ठीक है। फिर आ, देखो केमिकल प्रॉपर्टीज, फिर देखो ये, ये क्या है आपका पी ब्लॉक का ग्रुप 15 है तो नाइट्रोजन यहाँ पे आएगा, ठीक है, ग्रुप 16 है तो यहाँ पे ऑक्सीजन वाला आएगा, ठीक है, तो वहाँ पे वो चीजें देखनी है। तो नाइट्रोजन प्रिपरेशन प्रॉपर्टीज और उसके यूजेस और जो भी कंपाउंड्स फॉर्म कर रहा है नाइट्रोजन, उसका preparation properties of ammonia and nitric acid, ठीक है, जो भी वो इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स फॉर्म कर रहा है। ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन के बारे में पढ़ना है और सिर्फ उसका सिर्फ और सिर्फ स्ट्रक्चर आपका सिलेबस में है, ठीक है। फिर फॉस्फोरस के बारे में देखेंगे, उसके सारे एलोट्रोपिक फॉर्म, ठीक है, कौन सा फॉस्फोरस, सारे फॉर्म्स देखेंगे तीनों। तो जो भी कंपाउंड्स बना रहा होगा फॉस्फोरस, उसके प्रिपरेशन, उसकी प्रॉपर्टीज को डिस्कस करना है और बेसिकली फॉस्फीन हलाइड्स जो होते हैं उसकी प्रॉपर्टीज को आपको जानना है, ठीक है, ऑक्साइड एसिड्स भी जानना है, ओके। ग्रुप 16 की बात करें तो वही जनरल, जनरल इंट्रोडक्शन, फिर उनके क्या कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, वो क्या प्रॉपर्टी शो करती हैं और साथ ही साथ क्या ट्रेंड वो फॉलो करती हैं, उनकी जो डिफरेंट क्या कहते हैं जो डिफरेंट पीरियोडिक प्रॉपर्टीज है वो क्या ट्रेंड फॉलो करती हैं, ठीक है। यहाँ पे हम डाई ऑक्सीजन के बारे में बात करेंगे, उसके प्रिपरेशन के तरीके, उसके प्रिपरेशन के तरीके, वो क्या प्रॉपर्टी शो करेंगी, साथ ही साथ क्या कौन कौन से ऑक्साइड्स बनाएँगी, जो भी इंपॉर्टेंट ऑक्साइड्स होंगी उनके बारे में आपको स्टडी करनी है इन डिटेल, ठीक है। फिर क्लासिफिकेशन ऑफ ऑक्साइड्स, ओजोन के बारे में आपको ओ थ्री के बारे में देखना है, ठीक है, ओजोन आपका जो ओ थ्री है उसके बारे में भी देखना है, ठीक है। फिर आपका ऑक्सीजन के बाद सल्फर आता है, तो सल्फर का जो भी एलोट्रोपिक फॉर्म होगा तो सल्फर के सारे फॉर्म्स और उसके जो भी इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स फॉर्म कर रहा होगा और साथ ही साथ उसकी प्रिपरेशन प्रॉपर्टीज और यूजेस देखने हैं आपको, ठीक है। सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फ्यूरिक एसिड, इसके बारे में, ठीक है। और जो सल्फ्यूरिक एसिड का बेसिकली क्या होता है, इंडस्ट्रियल लेवल पे ज़्यादा ही यूज होता है, तो उसके इंडस्ट्रियल मेथड्स को देखना है, कैसे वो मैन्युफैक्चर होता है, प्रॉपर्टीज उसकी, यूजेस और ऑक्सो एसिड्स ऑफ सल्फर, ठीक है, सल्फर के ऑक्सो एसिड्स के बारे में भी हम जानेंगे, ठीक है। और फिर इसके बाद है आपका ग्रुप 17 एलिमेंट्स। 17 एलिमेंट्स, ग्रुप 17 एलिमेंट्स में वही आपको जनरल, जनरल इंट्रोडक्शन यानी कि कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, फिर आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, वो क्या ट्रेंड फॉलो करते हैं, क्या उनके, अब फिर उनके कंपाउंड्स पे आएँगे और फिर उनके कंपाउंड्स क्या प्रिपरेशन टेक्निक्स हैं उनके, कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, क्या वो फिजिकल प्रॉपर्टी शो करते हैं और क्या वो केमिकल प्रॉपर्टी शो करते हैं, ये सारी चीज़ें इन डिटेल आपको जाननी है, ठीक है। फिर आपके सॉरी, ग्रुप 17 क्या होते हैं, ये आपके बेसिकली हैलोजेंस होते हैं। तो इन हैलोजेंस के प्रिपरेशन मेथड और प्रॉपर्टीज और क्या इनके यूजेस हैं, ठीक है। अब जो इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स वो फॉर्म कर, जैसे क्या है क्लोरीन से हाइड्रोक्लोरिक एसिड बहुत ही कॉमन है, तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड के बारे में स्टडी करना है, इंटर हैलोजन कंपाउंड्स और ऑक्सो एसिड्स के बारे में, हैलोजेंस के बारे में, ऑक्सो एसिड्स ऑफ हैलोजेंस के बारे में आपको स्टडी करना है, ठीक है। हम ना सारे, अ, सारे मतलब चैप्टर को, यूनिट को इन डिटेल एकदम अच्छे से, एकदम कायदे से, आराम से डिस्कस करेंगे और एकदम टाइम टू टाइम पे आपका सिलेबस भी खत्म करेंगे और साथ ही साथ प्रॉपर एमसीक्यूज भी करेंगे, ठीक है। और इसी चैनल पे ना, Target Gurukul चैनल पे टारगेट सेमेस्टर को भी आप, अ, सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि वहाँ पे भी वीडियोस, अ, अपलोड होती हैं। तो आपको क्या मिलेगा, आपको, अ, पी वाई क्यूज, जो भी सीयूईटी में आपके P Y Qs chemistry domain में पूछे हैं उसको मैं कराऊंगी, ठीक है। तो उसको आप लोग देख सकते हो वहाँ से। तो वहाँ पे जनरल आइडिया आपको मिल जाएगा कि कैसे किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं आपका, ठीक है। क्योंकि इसके सारे पी वाई क्यूज नहीं, क्योंकि क्या है सीयूईटी आपका हाल ही में लॉन्च हुआ है, लॉन्च मतलब कि ये एग्जाम स्टार्ट हुआ है, इससे पहले, अ, twenty two, twenty two I think, हाँ यहीं से एग्जाम आपका स्टार्ट हुआ। उसके पहले सीयूईटी नहीं था, हर एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी अपना अपना एग्जाम करा रही थी, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रुप 18 का जनरल इंट्रोडक्शन, फिर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, साथ ही साथ occurrence, trends in physical and chemical properties. ये हैलोजेंस क्या होते हैं बेसिकली, किसी के साथ ज़्यादा कंबाइन नहीं करते हैं, तो इसके इसलिए उनके कंपाउंड्स के बारे में डिस्कशन यहाँ पे आपको नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए फिर, अ, ये पी ब्लॉक का है हिंदी, अच्छा देखो ये हिंदी में लिखा हुआ है। आपको जो बैच है ना, जैसे जो आरंभ बैच है, आपको आरंभ बैच आपको बाइलिंगुअल मिलेगी, ठीक है, बाइलिंगुअल मिलेगी, दोनों लैंग्वेज मिलेगी, तो हिंदी मीडियम वाले भी इंग्लिश मीडियम वाले भी दोनों ही, दोनों ही के लिए यूजफुल होने वाली है, ठीक है। चलो फिर पी ब्लॉक पढ़ने के बाद डी और एफ ब्लॉक की भी स्टडी करना। डी और एफ ब्लॉक में भी आपको क्या है कि जो इम्पोर्टेंट उनका general electronic configuration, general introduction कौन कौन से आते हैं, उनके प्रिपरेशन, उनकी प्रॉपर्टीज, ठीक है। अम, फर्स्ट और ट्रांजिशन की आपको प्रॉपर्टीज पढ़नी है, ठीक है, उनके मेटेलिक कैरेक्टर के बारे में पढ़ना है और जो भी आपकी, अ, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज हैं उनको स्टडी करना है, ठीक है। प्रिपरेशन और प्रॉपर्टीज आपके के, के two C R two O seven और के एम एन ओ फोर को इन डिटेल देखना है, ठीक है। अब फिर है आपके पास लेंथेनाइड्स, ठीक है, लेंथेनम के बाद से लेंथेनाइड्स एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स जो उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ऑक्सीडेशन स्टेट और साथ ही साथ chemical reactivity, lanthanide contraction, lanthanide contraction से क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन और उसके कॉन्सिक्वेंसेस, लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से क्या इफेक्ट पड़ता है वो कॉन्सिक्वेंसेस आपको इन डिटेल स्टडी करनी है, ठीक है।
चलो लेंथेनाइड्स के बाद से आपके एक्टिनॉइड्स आते हैं, ठीक है। एक्टिनॉइड्स के भी आपके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, उनका ऑक्सीडेशन स्टेट और कंपैरिजन विथ लैंथेनाइड्स। लैंथेनाइड के कंपैरिजन में ये क्या ट्रेंड फॉलो कर रहे हैं, क्या इनकी प्रॉपर्टीज हैं, कैसे ये डिफर कर रहे हैं, इन सारी चीज़ों को आपको इन डिटेल स्टडी करनी है, ठीक है। अब ये जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड आपकी यूनिट है ये भी most of the important units में से आएगी, क्योंकि आप कोई भी एग्जाम के आगे प्रिपरेशन करोगे जो कि रिलेटेड होगा केमिस्ट्री से, वहां पे ये जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स है डेफिनेटली ही आपसे पूछ रहा होगा, ठीक है। यहाँ और अच्छे खासे नंबर के यहाँ पे क्वेश्चंस भी पूछते हैं, ठीक है। चलो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का जनरल इंट्रोडक्शन देखना है, कैसे कैसे कौन से टाइप्स ऑफ लिगेंड्स होते हैं, आपको लिगेंड्स के बारे में प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए, कोऑर्डिनेशन नंबर के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, और जो भी आपके कंपाउंड्स फॉर्म हो रहे हैं लिगेंड्स की हेल्प से और डिफरेंट डिफरेंट कोऑर्डिनेशन नंबर पे, तो उनका शेप क्या हो रहा है, ठीक है, उनकी प्रॉपर्टीज क्या हो रही हैं। वर्नर्स थ्योरी इंपॉर्टेंट है, वर्नर्स थ्योरी के बारे में VBT, CFT, crystal field theory, valence bond theory और आइसोमेरिज्म, ठीक है, स्ट्रक्चर आइसोमेरिज्म हुआ या फिर स्टीरियो आइसोमेरिज्म हुआ, ये चीजें आपको देखनी है, ठीक है। इंपॉर्टेंस देखना है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स का कि कैसे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स इंपॉर्टेंट होते हैं, और उनके एक्सट्रैक्शन, मेटल और बायोलॉजिकल एक्टिविटी भी देखनी है आपको, ठीक है। फिर आपका ये आता है हेलो एल्केन्स, नेक्स्ट यूनिट है हेलो एल्केन्स। हेलो एल्केन्स का नॉमेनक्लेचर, कैसा बॉन्ड होता है, जैसे हेलो एल्केन्स हैं तो कार्बन से आएगा आपका टकराएगा, ऑर्गेनिक का यहाँ से पोर्शन है ना, तो आपका टकराएगा कौन, हेलो, कोई भी हेलोजन आके वहां पे जुड़ा होगा, तो जो सी एक्स जो होगा बॉन्ड वो आपका, ये सी एक्स क्या है, कोई भी हेलोजन हो सकता है, तो इस सी एक्स बॉन्ड का नेचर के बारे में स्टडी करना है, उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज, उनके मैकेनिज्म जो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के होते हैं, S N one S N two reaction, वो चीजें आपको देखनी है, ऑप्टिकल रोटेशन के बारे में, ठीक है। और फिर इसका नेक्स्ट पार्ट है ना, हेलो एल्केन से एक पार्ट हो गया, हेलो एरीन्स जो है, हेलो एरीन्स में सी एक्स बॉन्ड को स्टडी करना है, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन यहाँ भी देखेंगे, जो एस एन टू है ना, एस एन टू और एस एन वन मैकेनिज्म जो होता है वहां से <coughs> आपको अच्छे खासे क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, ठीक है। फिर देखो ये हेलो एरीन्स की बात कर रहे हैं, फिर uses of environmental effects of dichloromethane, ठीक है, डाइक्लोरोमीथेन के बारे में इन डिटेल, ट्राइक्लोरोमीथेन और टेट्राक्लोरोमीथेन के बारे में, साथ ही साथ डीडीटी के बारे में, फेरॉन्स के बारे में, आइडोफॉर्म्स के बारे में आपको इन डिटेल जानने की जरूरत है, ठीक है। फिर है आपका नेक्स्ट यूनिट, वो है alcohol, phenol, ethers, alcohol, phenols, ethers, इन तीनों को इन डिटेल जानना है। एल्कोहल्स में आपको नॉमेनक्लेचर, नॉमेनक्लेचर का तो सबका आपको पता होना चाहिए और नॉमेनक्लेचर अभी तक सारे बच्चों को आता होगा, ठीक है। मेथड ऑफ प्रिपरेशन नहीं भी आता होगा तो मैं एक्सप्लेन करूंगी अपने लेक्चर्स में। फिजिकल और उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज, ये सारी nomenclature, method of preparation, physical और केमिकल प्रॉपर्टीज, ये आपको हेलो एल्केन्स की, फिनॉल्स की, ईथर की, ठीक है, तीनों के बारे में स्टडी करना है। अब यहाँ पे अल्कोहल्स में उनकी आइडेंटिफिकेशन, थ्री डिग्री का अल्कोहल है, प्राइमरी है, सेकेंडरी है, टर्शरी है, ठीक है, ये चीज। और फिर मैकेनिज्म ऑफ डिहाइड्रेशन यानी कि, अ, removal of H two O molecule, इसको, इस, इसके मैकेनिज्म को कहीं कहीं मतलब S N one, S N two है, वहाँ पे मैकेनिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ जहाँ भी आएगा वहाँ वहाँ हम डिस्कस कर लेंगे सारे मैकेनिज्म, ठीक है। Uses with reference to methanol and ethanol, methanol and ethanol के रिस्पेक्ट में आपको सारे देखने हैं। फिनॉल्स के बारे में जैसे कि मैंने बताया, preparation, physical and chemical properties और नॉमेनक्लेचर, ये सारी चीजें आएंगी। एसिडिक नेचर फिनॉल का आएगा, फिर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन और यूजेस ऑफ फिनॉल्स, ठीक है। यहाँ से भी आपको अच्छे खासे क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। फिर वो आप स्टेट लेवल के भी एग्जाम दो, आप सिर्फ, अ, सीयूईटी तो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के लिए हो गया, और स्टेट लेवल की यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेने के लिए भी आपको स्टेट लेवल का अलग से एग्जाम देना पड़ता है, वो सीयूईटी के अंदर नहीं आती हैं, तो वहाँ पे भी आपको, अ, इस सारे से क्वेश्चंस देखने को मिले। अगर आप सीयूईटी के अच्छे से प्रिपरेशन कर लेते हो ना, तो आपका स्टेट लेवल यूनिवर्सिटीज़ के जो भी, अ, अ, एंट्रेंस होंगे वो आप ईजिली क्लियर कर ले जाओगे, ठीक है। चलो ईथर्स की बात करें तो ईथर्स में भी वही चीजें पढ़नी है आपको, फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज और इसके यूजेस ही पढ़ने हैं आपको, ठीक है, ठीक है। फिर है आपका एल्डिहाइड्स, कीटोन्स और कार्बोक्सिलिक एसिड, इनका भी नॉमेनक्लेचर, आपका जो एल्डिहाइड, कीटोन्स और कार्बोक्सिलिक एसिड, एल्डिहाइड कीटोन में जो कार्बोनिल ग्रुप होगा उनके बारे में स्टडी, और कार्बोक्सिलिक में सी ओ एच वाले ग्रुप के बारे में स्टडी करनी है आपको, ठीक है। और उनके केमिकल प्रॉपर्टीज को देखनी है, मैकेनिज्म देखना है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन और रिएक्टिविटी देखनी है अल्फा हाइड्रोजन की इन एल्डिहाइड्स और उनके यूजेस क्या हैं, ठीक है। फिर आपका है, अ, कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है, कार्बोक्सिलिक एसिड उनका नॉमेनक्लेचर, ये सब में देख रहे हैं, एसिडिक नेचर और method of preparation, physical and chemical properties and uses, ठीक है। इस चीज में आपको जो इलेवेंथ का कॉन्सेप्ट है ना, जो सारे इफेक्ट्स हैं आपके इंडक्टिव, मेसोमेरिक, इलेक्ट्रोमेरिक, हाइपर कॉन्जुगेशन, ये सब कॉन्सेप्ट बहुत ही क्लियर चाहिए होता है, तभी आपको ये सारे कॉन्सेप्ट समझ में आते हैं, ठीक है। इसीलिए इलेवेंथ जब तक आपका क्लियर नहीं रहेगा ना, आप ट्वेल्थ वाले कॉन्सेप्ट को नहीं क्लियर कर पाते हो, ठीक है। चलो हम देखेंगे वहां पे। अब यहाँ पे नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स के बारे में स्टडी करना है। एक है आपका अमाइंस, एक है साइनाइड्स एंड आइसोसाइनाइड्स और डाइएजोनियम सॉल्ट्स, ठीक है। इन तीनों के बारे में आपको देखना है। यहाँ भी nomenclature, classification, structure, method of preparation, chemical and physical properties, इन सारे के बारे में स्टडी करना है। और प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी अमाइंस के बारे में। साइनाइड्स की बात करें तो ये भी, अम, जो भी पॉइंट्स यहाँ पे है ना, मतलब nomenclature, classification, method of preparation, diazonium के साथ भी वही, ठीक है। और ये ऑर्गेनिक रिएक्शन में जो सिंथेसिस होती है उसके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। अब देखो ये बायोमोलिक्यूल्स है, बायोमोलिक्यूल्स में आपको, अ, बेसिकली कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में, अ, प्रोटीन्स के बारे में स्टडी करना है, बायोमोलिक्यूल्स, हार्मोन्स के बारे में। तो ये वाली चीज़ भी आपको, अ, पूरा मतलब का-, कार्बोहाइड्रेट्स है तो क्लासिफिकेशन उसका देखना है, ठीक है। एल्डोज और कीटोज दोनों ग्रुप्स का, मोनोसैक्राइड्स, डाइसैक्राइड्स, एलिगो, ओलिगोसैक्राइड्स, ये सारे देखने हैं आपको कार्बोहाइड्रेट्स में, ठीक है। और, अ, प्रोटीन्स में आपको, अ, जो अल्फा अमीनो एसिड्स होता है उनके बारे में नॉलेज, और पेप्टाइड बॉन्ड जो एनएच बॉन्ड फॉर्म हो रहा होता है, एनएच बॉन्ड, पेप्टाइड बॉन्ड और पॉलीपेप्टाइड, प्राइमरी सेकेंडरी और, अ, प्राइमरी सेकेंडरी स्ट्रक्चर और साथ ही साथ टर्शरी और क्वाटर्नरी स्ट्रक्चर, और ये सारी प्रोटीन्स का देखना है। फिर आपको प्रोटीन्स का डीनेचुरेशन देखना है, ठीक है, ठीक। अब इसमें हार्मोन्स में एलिमेंट्री आइडिया चाहिए आपको, और विटामिन्स का क्लासिफिकेशन और फंक्शन देखना, और न्यूक्लिक एसिड का में डीएनए और आरएनए के कॉन्सेप्ट को देखना। ये थोड़ा सा बायो वाला पोर्शन है, है ना, <coughs> सॉरी, ठीक है। तो ये चीजें आपको यहाँ से देखने को मिल जाएँगी। फिर आपका है पॉलीमर्स। पॉलीमर्स में आपका क्लासिफि-, आपको क्या देखना है, क्लासिफिकेशन। कुछ होता है आपके पास नेचुरल पॉलीमर्स, कुछ होता है आपके पास क्या सिंथेटिक पॉलीमर्स। तो नेचुरल पॉलीमर्स और सिंथेटिक पॉलीमर्स, उनके प्रिपरेशन मेथड, उनका केमिकल फॉर्मूला क्या रहेगा, ये सब चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका पॉलीमर्स और ये चीज़ें, ठीक है। और फिर आपका लास्ट है कि एवरीडे लाइफ में केमिस्ट्री क्या इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ से आपका जो भी, अ, फर्टिलाइजर्स वगैरह हो गया, डेली लाइफ में जो भी ड्रग्स हो गया, ठीक है, जो भी एनेस्थीसिया वगैरह हो गया, तो ये सब चीज़ें यहाँ से इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ठीक है। जो भी एंटीसेप्टिक, डिसइंफेक्टेंट्स, ये सब आ जाएंगी ड्रग्स वगैरह में, एंटी फर्टिलिटी ड्रग्स, ठीक है, ठीक है। अब दूसरी चीज़ जो केमिस्ट्री डेली लाइफ में यूज़ होती है वो अपने फूड में हो-, होती है, जैसा कि आपके पिकल्स अचारों में देखा जाता है, उसमें प्रिजर्वेटिव्स, जो डेली फूड पैकेट फूड होते हैं उसमें प्रिजर्वेटिव्स होती हैं, तो वो, अ, डेली फूड प्रिजर्वेटिव्स देखनी है और आर्टिफिशियल स्वीटनिंग देखनी है, ठीक है। और एलिमेंट्री आइडिया ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स जो होते हैं उनके बारे में जनरल कॉन्सेप्ट देखना है। फिर आपका क्लीनिंग एजेंट है, फिर वो, अ, क्लीनिंग एजेंट क्या हो जाएंगे आपके श-, अ, जो सोप्स होते हैं, साबुन होते हैं, डिटर्जेंट होते हैं, और साथ ही साथ वो उनका क्लीनिंग मैकेनिज्म क्या है, कैसे वो, अ, मतलब काम करते हैं, कैसे साफ होते हैं आपके कपड़े, ठीक है। तो इस चीज़ों को यहाँ पे डिस्कस करना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पूरा, अ, सिलेबस कि, अ, क्या-क्या आपको केमिस्ट्री डोमेन में पढ़ना है। और आई होप आपको आपके जो भी डाउट्स रहे होंगे कि कितने क्वेश्चंस आते हैं, कितने, अ, मार्क्स के होंगे, तो ये सब क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो that's all for this video, thank you so much.